नमस्कार दोस्तों, हमारी यूटूब चैनल इंडुस्ट्रियल सॉल्यूशन्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंट्स, आज की वीडियो के अंदर हम फ्रेंट्स बात करने वाले हैं प्रेशर यूनिट्स की और इस वीडियो के माद्यम से हम आपको बताने वाले हैं, कि कैसे हम किसी एक प्रेशर यूनिट को different unit में convert करते हैं Examper अगर अगर ले, कैसे हम bar को psi में convert करते हैं, या फिर bar को kg पर cm2 में convert करते हैं या फिर हम कहें, psi को कैसे हम kg पर cm2 में convert करते हैं तो इस सारे unit conversion मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से clear कर दूँगा तो चलिए फ्रेंड वीडियो को start करते हैं फ्रेंड तीन section में मैंने divide कर लिया इसको जैसे कि नीचे आप देख सकते हैं bar to psi conversion और psi to bar conversion ऐसे ही bar to kg per cm, kg per cm2 to bar conversion सबसे पहले हम देखते हैं कैसे हम bar को psi में convert करते हैं तो सबसे पहले चीज़ होती है friend एक bar में कितने psi होते हैं 1 bar equal to 14.5 psi अब एक example हम ले जेते हैं हमारा कोई system है जिसमें 80 bar pressure है अब इसको मैं convert करना है psi में तो simple सा concept है psi क्या होगा आपका 80 into 14.5 इसको जब आप into करेंगे तो कुछ value आएगी आपकी 1160 psi इस तरह से आप इसको convert कर लेंगे 80 bar को psi में अब मानके चलिए एक और question है आपका उसमें दिया हुआ है आपको 30 psi ये 30 psi आपने जादतर देखा होगा जो गाड़ी के rare wheels में हवा भरते हैं वो 30 psi form में होती है अब इसको आपको convert करना है बार में कोई दिक्कत नहीं है friend बस simple सैसे divide मार दीजे कैसे बार क्या हो जाएगा 30 upon 14.5 और ये आएगा आपका 2.068 bar ये आपका conversion हो गया bar to psi and psi to bar बस ध्यान कर रखना है एक बार में कितने psi होता है ये आपका important है ये आपको ज़रू दिहान रखना है अब हम देखते हैं bar to kg per cm2 conversion friends अब एक बार के अंदर होता है 1.02 kg per cm2 बिल्कुल equivalent सा ही है थोड़ा सा ही अंतर है अब मान के चलिए हमारा कोई examper ले लेते हैं 100 bar pressure है हमारे system का अब उसे हमें convert करना है kg per cm2 में तो simple सा concept है friends kg per cm2 हो जाएगा आपका मतलब एक बार में इतना है तो 100 बार में कितना होगा 100 into 1.02 तो ये आगए आपका kg per cm2 102 kg per cm2 अब friends इसका उल्टा ले लेते हैं अब मानके चलिए हमारे system में 102 kg per cm2 आ रहा है जो हमारा pressure gauge है वो 102 kg per cm2 का है अब इससे आपको बार में convert करना है बार में तो क्या करेंगे simple सा divide मार देंगे बार हो जाएगा आपका 102 किस से divide मारेंगे ये 1.02 से और ये value आपकी निकल के आ जाएगी 100 bar तो 100 bar pressure आ गया ये conversion हो गया आपका bar to kg per cm2 and kg per cm2 to bar अब हम final check करते हैं एक kg per cm2 में कितने PSI होते हैं इसका होता है 14.23 PSI तो इसका भी simple सा conversion होगा कोई issue नहीं है मानके चलिए हमारा कोई system है उसमें एक जामपा ले लेता हूँ में 75 bar pressure आ रहा है और इसे हमें PSI में convert करना है तो क्या करेंगे आप सीदे वोई एक बार में इतने PSI होते हैं वो sorry 1 kg per cm2 में इतने PSI होते हैं तो 75 में कितने होंगे 75 into 14.23 into करके आपका कुछ value आएगी 1067.25 PSI और अगर आपको PSI गिवन होता kg पर cm2 निकालना होता तो आप क्या करते सीदे डिवाइड कर देते 14.23 से तो यह हैं फ्रेंट्स आपके basic conversion conversions की बात तो होगी है फ्रेंट थोड़ा सा मैं आपको और detail में बतायता हूँ कि कुछ और different units भी होती है जैसे कि मैं SI unit की बात करूँ अगर pressure की SI unit और CGS unit तो SI unit होती है फ्रेंट पासकल यह ध्यान लखना है interview में पूछ रेते हैं कई बार कई कोई question भी आया था आपका और CGS unit होती है बार फ्रेंट वन बार किसके बारावर होता है एक 102 की पावर 5 पासकल के यह भी एक unit जहान रखना है फ्रेंट को इससे आप सारे conversion कर सकते हो वन बार 0.1 मेगा पासकल के एककल होता है MPA यह PA पासकल और वन बार एककल टू 100 कलो पासकल तो यह वाली units भी आपको जहान रखना है कई बार कहीं कोश्चन में यूद हो जाती है और CGS unit कौन सी होती है आपकी बार होती है और SI unit होती है पासकल अगर कोई आपसे पासकल की definition कुछता है What is 1 पासकल तो कैसे आप define करेंगे उसको यह मैं आपको समझाएता हूँ देखे फ्रेशर होता है आपका force upon area तो 1 पासकल क्या होगा 1 पासकल is equal to force of 1 newton exerted on area of 1 meter square यह आपकी definition होगी pressure की definition क्या होती है pressure is defined as ratio of force to that of area तो ऐसे हमने 1 पासकल की definition define कर दी मतलब 1 newton की force exert हो रही है कितने area के square पे 1 meter square area पे तो फ्रेंट पूरा concept मैंने आपको clear कर दिया है unit conversion का जो भी pressure unit होती है सारी मैंने आपको explain कर दिया आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी इसके बाद भी आपका कोई doubt बचता है आप comment section में मुझे बता सकते है और friends अगर वीडियो अच्छी लगी तो जो लाइक कीजिए friends जाज शाद वीडियो के share कीजिए and please don't forget to subscribe my channel thank you